हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel N K pharmacy knowledge में, जहां आप पाते हैं दवाइयों से संबंधित अच्छी और संपूर्ण जानकारी। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे Mikacin 500 mg injection के बारे में और हम डीपली डिस्कस करने वाले हैं इसके यूजेस को, साथ ही जानेंगे बाकी क्या स्ट्रेंथ इसमें रहती है, किन किन रूट से इसे ह्यूमन बॉडी के अंदर इंसर्ट करा सकते हैं और भी अन्य महत्वपूर्ण जानकारी आपके साथ साझा करने वाले हैं, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। साथ ही अगर चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑल करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि आगे आने वाले सभी नए वीडियो आपको मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का ये वीडियो। दोस्तों ये है Mikacin 500 mg injection, जिसको आपने कभी ना कभी कहीं ना कहीं ज़रूर से इस्तेमाल में लिया होगा। दोस्तों इस इंजेक्शन को आईएम मतलब इंट्रामस्कुलर और आईवी मतलब इंट्रावीनस रूट से लगा सकते हैं, मतलब इसे व्यक्ति की नस के माध्यम से लगा सकते हैं, जो कि अरिस्टो कंपनी द्वारा इसको मैन्युफैक्चर्ड एंड मार्केट किया जाता है। मतलब इसको मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनी भी यहाँ आप देख सकते हैं अरिस्टो ही है, और इसको मार्केट करने के लिए भी अरिस्टो ही इसको मार्केट करता है, जो कि अरिस्टो काफ़ी अच्छी और पुरानी मेडिसिन कंपनी है, फार्मा कंपनी है। Mikacin 500 mg injection की अगर प्राइस की हम बात करें तो इसको 99 रुपीज़ की एमआरपी के साथ आप किसी भी फार्मेसी स्टोर से ईजिली ख़रीद सकते हैं, और हो सकता है समय व जगह के बदलाव के साथ कहीं पर इसके प्राइस में थोड़ा अप डाउन हो, कहीं आपको कम या ज़्यादा रुपए करके ये मिल जाए। चलिए अब जानते हैं इसके कुछ मेन मेन यूजेस के बारे में, क्या इसके मेन मेन यूजेस होते हैं। दोस्तों यह इंजेक्शन अमीनो ग्लूकोसाइड है, जो कि कई प्रकार के बैक्टीरिया को किल करके बैक्टीरिया से होने वाले बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करता है, जैसे कि निमोनिया। कोई व्यक्ति उसको निमोनिया होगा वो तो ऐसी कंडीशन में भी उसको ये इंजेक्शन लगा सकते हैं। Streptococcal, TB, tuberculosis, respiratory tract का इन्फेक्शन या फिर दमा, अस्थमा, सांस फूलना या फिर सांस लेने में कठिनाई होना या श्वास नाल या फेफड़ों में किसी प्रकार की सूजन होना, इन सभी में इसका अधिकांश डॉक्टर प्रयोग करते हैं। इसके अलावा भी इसका प्रयोग बोन या जॉइंट्स का इन्फेक्शन, हड्डी तथा हड्डी के जोड़ों में सूजन, दर्द तथा कई प्रकार के इन्फेक्शन को ये मिकासिन इंजेक्शन खत्म करता है। इसके अलावा ये इकोलाई, स्ट्रेप्टोकोकाई, एंट्रोकोकाई के इन्फेक्शन जैसे कि एब्डोमिनल इंटेस्टाइन इन्फेक्शन है, स्टमक, आंतों तथा पेट का संक्रमण जैसे डायरिया, उल्टी दस्त और कई प्रकार के एब्डोमिनल इन्फेक्शन को भी ये ठीक करता है।
यह इंजेक्शन टाइफाइड बुखार जो कि साल्मोनेलस सीरोटाइप टाइफी नामक बैक्टीरिया द्वारा होता है उसे भी ख़त्म करता है, इसलिए ज़्यादातर डॉक्टर्स इसे टाइफाइड बुखार में अधिक इस्तेमाल करते हैं। और साथ ही कोई पेशेंट है जिसे यूरिनरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन हुआ हो, जिसके कारण व्यक्ति को मूत्र त्याग करते समय मूत्र में मूत्र मार्ग में जलन व असहनीय दर्द होता हो, तब ऐसी कंडीशन में भी इस Mikacin 500 mg injection का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, किसी मरीज को जेंटामाइसिन या टोब्रामाइसिन इंजेक्शन फ़ायदा नहीं कर रहा है, तब डॉक्टर अपने अनुभव के आधार पर इसे उसे मिकासिन इंजेक्शन देते हैं, जिससे उस मरीज को काफ़ी आराम मिलता है। इसके अलावा यह इंजेक्शन ब्लड में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन, खून में खराबी या फिर खून के इन्फेक्शन को भी ख़त्म कर देता है। और डॉक्टर्स अपने एक्सपीरियंस के बेस पर इसे अन्य बीमारियों में भी यूज़ कर सकते हैं। वीडियो में दोस्तों आगे जान लेते हैं इसके कुछ कंपोजिशन के बारे में, कंपोजिशन ऑफ AmikacinSulphate. तो दोस्तों अगर बात की जाए इसके कंपोजिशन के बारे में तो आप यहाँ देख सकते हैं कि इसमें ईच वन एम एल कंटेंट्स के लिए amikacin sulphate equivalent to amikacin 250 mg की मात्रा में पर एम एल मौजूद है। और इसके अंदर मौजूद है मिथाई methyl paraben 0.04% weight by volume होता है। और इसमें propylene paraben according to Indian pharmacopoeia के स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग इसमें propylene paraben 0.01% weight by volume होता है। तो बात कर ली हमने इसके कुछ कंटेंट के बारे में। तो दोस्तों Mikacin 500 mg injection का वीडियो, दोस्तों वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलती हैं आपसे हमारी अगली वीडियो में इसी तरह की नई दवाई की जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, धन्यवाद।